नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे ज्योतिष कैसे सीखें। इस श्रृंखला पर और भी वीडियो पहले बने हुए हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज के वीडियो में बात करेंगे ग्रह की नीच और उच्च राशि। ज्योतिष के अनुसार जातक के जीवन में होने वाली अच्छी बुरी घटनाओं की भविष्यवाणी करते हैं। ग्रहों के स्वभाव अनुसार इनकी उच्च और नीच राशियों का निर्धारण किया गया है। उच्च राशि से तात्पर्य है जहाँ ग्रह अपना पूर्ण फल देने की अवस्था में हो, किंतु छः आठ बारह में उच्च ग्रह उतना अच्छा फल नहीं दे पाता। नीच राशि अर्थात जहाँ ग्रह निर्बल दुखी निर्बल अवस्था में और अपना फल दे पाने में पूर्ण सक्षम ना हो। ग्रह जिस राशि में उच्च के होते हैं उससे सातवीं राशि यानी 180 डिग्री में जाकर नीच के हो जाते हैं। अब उदाहरण से समझते हैं, जैसे सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं और तुला राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे चंद्रमा वृषभ राशि में उच्च के होते हैं और वृश्चिक राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे मंगल मकर राशि में उच्च के और कर्क राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे बुध कन्या राशि में उच्च के और मीन राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे बृहस्पति कर्क राशि में उच्च के और मकर राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे शुक्र मीन राशि में उच्च के और कन्या राशि में नीच के हो जाते हैं। जैसे शनि तुला राशि में उच्च के और मेष राशि में नीच के फल प्रदान करते हैं। जब भी जातक के जीवन में उच्च ग्रह की दशा आती है तो उसका उत्थान होता है, जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करता है और बिगड़े हुए काम भी बनने लगते हैं।